हेलो फ्रेंड्स, सर्दियों का मौसम चालू हो गया है और इसके लिए हम बाजरे की जो रोटी होती है स्पेशल जो सर्दियों में खाई जाती है, वो हम आज बनाएँगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक कप बाजरा लिया है और इसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें बाजरा डाल करके हम इसको एक स्मूथ सा पाउडर बनाएँगे। और इसका एक स्मूथ सा पाउडर बनाना ज़रूरी है ताकि हमारी जो रोटी है वो अच्छे से बन जाए। ये देखिए मेरा आटा है वो एकदम से स्मूथ है। अब हम इसको एक चलनी में डाल करके अच्छे से छान लेंगे ताकि जो बाजरे के छोटे छोटे टुकड़े हैं वो बीच में नहीं आई रोटी में। और ये देखिए मैंने आटा है वो छान कर रख लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। इससे क्या है, बाजरे की रोटी का वो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा। और अब हम इसमें थोड़ा सा गुनगुना पानी डाल करके एक आटा लगाएँगे। और आटा भी हम इसमें ज़्यादा टाइट नहीं लगाएँगे, एकदम से सॉफ्ट सा लगाएँगे ताकि वो हमारी रोटी है वो अच्छे से बन जाए। और इसको हम आटा लगाने के बाद में थोड़ा सा हथेली से इसको एकदम से मलार लगाएँगे ताकि जो हमारा वो आटा है वो एकदम से अच्छे से लग जाए। अब ये देखिए मेरा आटा है वो बन लग गया है। अब इसको हाथ से थोड़ा सा पानी लगाते हुए इसको थोड़ा हाथ से ऐसे करके और रोटी का शेप है वो दे देंगे। और ये देखिए मैं हाथ से ही बना रही हूँ बाजरे की रोटी। बाजरे की रोटी हाथ से ही बनाते तो इसमें क्या है, सॉफ्ट बनती है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। जिसको नहीं आती वो इसको चकले के ऊपर भी बना सकते हैं। और मैं इसको हाथ से बना रही क्योंकि मेरे को आदत है हाथ से बनाने की। ये देखिए मेरी रोटी है वो एकदम से बन गई है। और इधर मैंने गैस पर तवा वो रख दिया है और तवा मेरा गर्म है और इसको बाजरे की रोटी है वो डाल दूँगी। और इसको हाथ से ही पलट देंगे क्योंकि ये सॉफ्ट बहुत होती है और टूट जाती है बीच में। बाजरे की रोटी को बनाना बहुत हार्ड होता है, ये बनती नहीं है। और अब हम इसको गैस पर सेक लेंगे और दोनों साइड से इसको अच्छे से सेक लेंगे। और इसको ऊपर हम घी लगाकर और दही के साथ में खाने से बाजरे की रोटी का वो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा। आप इसको सब्जी के साथ में भी खा सकते हैं, गुड़ के साथ में भी खा सकते हैं, लेकिन इसका टेस्ट है वो दही के साथ में बहुत अच्छा आएगा। ये देखिए बाजरे की रोटी मेरी बनकर तैयार है। और इसके ऊपर मैं अब घी लगाऊँगी। आप चाहे तो इसके ऊपर बटर भी डाल सकते हैं। अब इसके घी लगाकर अच्छे से और इसको मैं दही के साथ में और एक सब्जी के साथ में सर्व करूँगी। ये देखिए मेरे बाजरे की रोटी बनकर तैयार है। मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.